Bihar सरकार में वन, पर्यावरण एवं जलवायु मंत्री Tej Pratap Yadav को फोन पर धमकी मिली है। Bihar के औरंगाबाद से उनके फोन पर यह धमकी दी गई है। इस मामले में थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है। इस कॉल का कनेक्शन औरंगाबाद से जुड़ा है। Tej Pratap Yadav के मोबाइल पर फोन कर केस न करने की धमकी दी गई है। तो चलिए अब आपको ये पूरा मामला समझाते हैं। दरअसल Tej Pratap Yadav की औरंगाबाद के शहर के कामा बिघा मोड़ के पास बाइक की एजेंसी है। शोरूम में सोमवार को छह की संख्या में रहे कुछ युवकों ने तोड़फोड़ कर दी। शोरूम में तोड़फोड़ और बाद में Tej Pratap Yadav को फोन पर धमकी दी गई। धमकी के मामले में कार्रवाई के लिए थाने में दो अलग अलग आवेदन शोरूम के केयरटेकर अजय यादवेंदु की ओर से दी गई। अजय ने बताया कि तोड़फोड़ से संबंधित आवेदन देने के 24 घंटे बाद भी पुलिस की कोई कार्रवाई न होना चिंता का विषय है। अजय ने बताया कि सोमवार को शोरूम में सुबह ही एक महिला ने अपने पति के साथ अपनी स्कूटी के सर्विसिंग करवाने समय से पहले ही एजेंसी पर पहुंच गई। तुरंत सर्विसिंग का दबाव बनाने लगी। वहां मौजूद गार्ड ने सर्विस सेंटर खुलने का टाइम बताकर इंतजार करने के लिए कहा। सर्विस सेंटर खुलने के बाद स्कूटी सर्विसिंग कराकर चली गई। इस बीच महिला से जुड़े कुछ और युवक आए और काफी प्रतीक्षा कराने का आरोप लगाते हुए सर्विसिंग में लगे कर्मियों से उलझ पड़े। इसी दौरान उनके साथ आए युवकों ने एजेंसी पर पथराव कर दिया। इससे शीशा टूट गया, दो स्कूटी भी क्षतिग्रस्त हो गई। जैसे ही एजेंसी के कर्मी दौड़े तो सभी भाग गए, लेकिन उनकी एक बाइक छूट गई। पुलिस ने बाइक जब्त कर ली है। केयरटेकर अजय ने बताया कि तोड़फोड़ के मामले में पुलिस ने कांड संख्या दो सौ छियासी बटा तेईस दर्ज कर लिया है और मंगलवार को फिर एक आवेदन वन पर्यावरण एवं जलवायु मंत्री Tej Pratap Yadav के मोबाइल नंबर पर धमकी देने के मामले में दिया गया है। औरंगाबाद से दो अज्ञात नंबर से कॉल करके धमकी दी जा रही है। Bureau report, headlines Bihar.